हाई फ्रेंज तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादे स्पेशल वने वाला है क्योंकि इस वीडियो में हम लोग एक ऐसा नाश्टर बनाने वाले हैं जिसको बनाकर आप एक पर बनाएंगे और महीनों तक अराम से स्टोर करके रख सकते हैं तो यहाँ पर एक पैन में हमने लगबग तीन बड़े चम्मच जितना साबुर धनिया लिया है दो चम्मच हमने सौफ लिया है और एक चम्मच हमने जिरा लिया है तीनों ही चीज़ों को हम लोग ड्राय रोस्ट करेंगे बिना तेहिल के बिल्कुल दीमी जीमी आज पर जब कि इसमें अच्छी सी खुश्बू नहीं आने लगती है तो देखिए हलका सा कलर भी चेंज हो गया है बहुत ही बड़ी असी इससे जड़ा में रोस्ट नहीं करना है इसको बहार निकाल लेते हैं और इसको एक दम दर दर सा पीस कर त्यार करेंगे ठना होने के बाद में मैं थोड़ां को जादा कांटेटी में बना रही हूं कि एक बार बना करके आप स्टोर भी कर सकते हैं तो सौधन इसमें डाल देंगे नमक और अब हम इसमें जाल तो ठोड़ा करके तेल तो थोड़ा थोड़ा करके हमने इसमें लगबग लगबstate 100 ml जितना ऐं चेक्म एड क मिक्स करना है जिसे कि हमारी जो नाश्टा बनेगा वो एकदम कस्ता बनकर तियार होगा और जब इसमें पूरा ओइल अच्छे से मिल जाएगा तो हम इसकी मुटी बना करके देखेंगे अच्छे से यह बाइंड हो रहा है इसका मतलब ऑइल एकदम परफेक्ट है इसमें अग थोड़ा-ठोड़ा करके पानी एट करेंगे और पानी एट करके एकदम सॉफ साटा गून का तयार करना जैसे यह जाबाती के लिए लगाते ना बिल्कुल वैसा ही आटा आमे गूं का तयार करना है उससे भी थोड़ा सा नरम होगा तो अच्छा रहेगा टाइट नहीं होन अपस में और यह दिखिए हमारा आटा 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 से त्यार कर लिया है और यह पर आपको दिखाते हुए देखें जो आटा है वो इक चिप चिप आसा लग रहा है एसा ही इमको चाहिए अब इसको धक करके लगबग 10 मिनट के लिए छोड़ देंगी जिससे कि आटा पढ़ि अगर टाइम हो तो आप ओवरनाइट भी इसको सोग कर सकते हैं दोनों यह दालों को भीगोने के बाद में आप इसको मिक्सिक राइनिंग जार में डालेंगे मैं पूरी दाल का इस्तमाल नहीं कर रही हूं थोड़ी सी दाल को हम दरदरा सा पीसेंगे बाकी की जो दाल है उ और गरम होने के बाद में जो दरदरा मसाला हमने पीसा ताना जो शुरू में सेक लिया था हमने बूना था हलका सा बस वही मसाला हम इसमें एड़ करेंगे गयस की फिलम को एकदम धीमा रखना है और साथी में डाल देंगे थोड़ी सी कटी हुई अदरक और थोड़ी सी चीजों को हलका सा रोस्ट कर लेंगे, फिलम को बिल्कुल लो रखना है, इस चीज का दया रखना है, बिल्कुल भी मसाले जले नहीं, जब हलका से रोस्ट हो जाएंगी, तो लगब लगब एक कटोधी जितना हमने इसमें बेसन एड कर दिया है, और बेसन को एड करने के आगेगा और आपको पता चलेगा कि बेसन मुन चुका है, तो यहां देखे, यह ओल रिलीस करने लगा है बेसन, इसका मतलब अच्छे से भून किया है, बस इससे जादा हमें इसको भूनने की बिल्कुल भी ज़वरत नहीं है, अब हम लोग क्या करेंगी, जो हमने दाल को त्यार किया था, वो दाल इसमें एड़ कर देंगे, साथ ही में थोड़ी सी दाल हमने बच्चा कर भी रखी थी, साबट उसको पीसा नहीं था, तो वो दाल भी हम इसके अंदर ही एड़ कर देंगे, दोनों ही दालों को इसके अंदर से बढ़िया से मिक्स कर देंगे, जाता यही नाष्टा बढ़िया नहीं लगेगा, बस एक बाद दाल को अच्छे से mix कर लें इसके बाद में हम इसने फिर कर सकते हैं. दो पिंचिस में डाल देंगे हींग यानिकी जो हम हिंग कडी पगरा में डालते है बहुत पड़िया टेस्ट आएका साथी में डाल देंगे इस्वादानुसार नमक इससे बहुत बड़िया फ्लेवर आएगा और साथी में ध्यान रखना है जो आउटर कोटिंग है उसमें भी नमक डाला है तो बहुत ज़्यादा मातरा में आपको नहीं एड़ करना है बस अब सभी मसालों को अच्छे से कर देंगे मिक्स एक्सदम से बेसिक से मसाले हैं जो सभी के घर में एविलिबल होते हैं तो आपको ज़्यादा इसमें बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं है कि बजार से आपको कुछ लेकर आना पड़ेगा पस घर पर यह आप इन चीजों को बनाईए और अराम से महीनों तक आप इसको ना होना है जबते हैं कि हलक किसी ड्राय नहीं होने लगते हैं सिर्फ हलका सब उनेंगे लगबग लगबग 3-4 मिनाट इसमें लगेंगे ज्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है और यह देखिए हमारे जो दाल है वह पहले तोड़ी सी ड्राय हो गई है तोड़ी बिक् चोटे चोटे लड़ू उस मसाले से हमने बना कर त्यार कर लिए अपने स्टफिं से और आटे से हमने चोटे चोटे पेडे स्टरा से तोड़ कर लिए हैं अब यहां पर एक एक पेडे को उठाएंगे और हातों के बीच में रगड़ते हुए इसकर एकदम चिकना सा बॉल त्यार करेंगे आपको ध्यान रखना जादा इसमें क्रैक्स नहीं नजराने चाहिए नितमार नाश्टा एकदम परसेक्ट नहीं दिखेगा बस इस तरह से सारे पेडे बना करके सारी बॉल बना करके त्यार कर लेते हैं तो यहां पर हमने सारी बॉल बना ली है अब एक बहुत ही आसान है इसको बनाना बिल्गुर परिशानी नहीं आएगी आपको यह देखे हातों के बीच में इस तरह से रखेंगे इसको आपको जादा कैविटी बनाने की भी जरुरत नहीं है एक हम चोटा सा जो हमारे मसाले का लड़ू हमने बनाया था लड़ू उठा करके इसको बीचो बीच रख देंगे और इसको अंदर की तरफ प्रेस करेंगे जैसे हम इसको अंदर की तरफ प्रेस करेंगे यह इसमें कैविटी अपना बन जाएगी और जो डो है वो उपर की तरफ निकलने लगेगा यह देखे इस तरीके से और इसको उपर की तरफ बस प्र हमारी यहां पर इक गोल गोल कचोरी बन करके त्यार हो गई एक दम बिल्कुल भी जॉइंट नहीं आएगा अगर आप इस तरीके से बनाएंगे और हाँ अब अगर हमारा आटे गीला होता है तो हमें इसको पानी से चिपकाने की जरुवत नहीं हो थी एक दम जॉइंट फ्री करते हुएं आप इस तरीके से बिए तोड़ कर नगल सकते हैं अच्छे से चिपक जाता है यह चिपक गया है बस इसको सरकरण में इससे गोल किया और हमारी सारी कचोरी बनकर त्यार है तो चले सबहीं कचोरी निए बनाकर लख लेते हैं यहां पर हमने ओएल गरॉन को भी से लाल हो जाएंगे अंदर से बिल्कु सीख नहीं पाएंगी और कच्ची लगेंगी तो यहां देखेंगे आपको जूनते हुए तलते हुए हमने इसको कचोडियों को बना कर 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 लिया है सारी ना प्रफॉर्ल आपको लोग पर हिा कचोड़ेदर आरे लिजीए विभा पिस्टे गोर में बहुत की टेस्टी हल्डी ना मुस्तिशन न करें अच्या जो कि बहुत ही बढ़िया लगती है वैसे अगर आप लोग दाल बिगोना नहीं चाहें तो आप लोग जो मुंकी दाल होती है जो मुंकी दाल की नमकीन होती है उसको भी पीस कर आप यूज कर सकते हैं या फिक कोई भी नमकीन आपके पास हो वो आप पीस करके इसमें मसाले जो मैंन बहुत ही टेस्टी कचोरी हमारी बन करके तयार हुई है, एक कचोरी हम आपको कट करके भी दिखाते हैं, कि कचोरी कितनी खस्ता और कितनी बढ़िया बन कर तयार हुई है, जिस तरह किसे हमने कट कर देखिए, मैदा किस तरह किसे निकल रही है, इसका मतला हमारे जो कचोरी हो बहुती खस्ता बन करके तयार हुई है। एक कम पर्फेक्ट हमारी कचोरी बनी है। जब आपके घर में कोई गैस आईगा तो आप उसको सर्व कीजिएगा। खा करके वो लोग खुश हो जाएंगे कि इतनी बड़िया हमारी कचोरी हमने घर परी बना करके तयार की है। तो आपको यह आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कॉमेंट करके ज़रूर बताईएगा दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर ज़रूर करें चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं बूलें ऐसे अची वीडियो में आप लोग लिए लाती रहती हो फिर कि बादिए लगाएब के लिए लोगी ज़रूर में दोटाओ मा ज़रूर तो लिए भी मुझे पादाएब के लिएक ज़रूर भी मुझे वीडियो पसित रहती हैं।